हल्लो दोस्तो वेल्कम बैक तो दी चैनल होरिजन ग्लासस सो दोस्तो में हम बी-कॉम फॉस्ट सेम का यह सने बस देखें हैं दोस्तों स्टेट एजुकेशन पॉलिशी सले बस आध की इस वीडियो में डिसकस करेंगे दोस्तों यह वीडियो हमारा पटिकुललर्ली होने वाला कुवेंपू University वालों के लिए दोस्तों जो भी लोग कुवेंपू University से देख रहे हैं उनी के लिए आज का हमारा वीडियो रहेगा दोस्तों आज के इस वीजिए में टॉटल कितने सब्जेक्स रहेंगे और वो सब्जेक्स कितने मास्च Dar reported रहेगा कौन सा सब्जच आपको Emir रेचेक और कौन सा सब्जेक्स आपको कमपर प्र ही रहेगा यह सारे आज कि वीडियो में तोछली यह कैंकि दूस्तों साब चलिएrend रहेगा है आपको ले सकते हैं या तो फिर बर उर्दू ले सकते हैं २ ने सकते हैं मराथी ले stepping यह चूज कर सक्ते हैं दोस्तों सकेंड्र रहेगा हैं लाइंन्ग्मेश सब्चटि आपको इंगलीश रहेगा दोस्तों English subject यहां पर आपको compulsory subject रहेगा दोस्तों English का यह दोनों हो गए हमारे language related subjects दोस्तों आप बढ़ते हमारे commercial related subjects की तरफ दोस्तों third subject रहेगा financial accounting हमारा third subject रहेगा दोस्तों financial accounting एक problematic subject रहेगा दोस्तों जो आप प्यूसी में accountancy पढ़ते थे वहीं यहां पर financial accounting में आपको पढ़ना रहेगा यह आपको problematic subject है उसके बाद fourth subject रहेगा दोस्तों principles and practice of management आपको थेरी subject रहेगा दोस्तों जो आपने प्यूसी में प्यूसी सेगेंडियर में business studies में planning organizing डिरेक्टिंग पढ़ा था ना दोस्तों वहीं आपको management में आपको पढ़ना रहेगा यह आपको थेरी subject रहेगा उसके बाद fifth principles of marketing बहुत इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट है principles of marketing में आपको marketing रिलेटेट पढ़ना रहेगा यह आपको थेरी subject रहेगा दोस्तों उसके बाद यहाशी पी बैच है जो यहनी पी बैच थे था दोस्तों उनका और आपका सले बस सारा का सले बस सेम रहेगा मधा दोस्तों सब्जेक्स इंटी संक्रण provide लेकिन जो अंदर के subject में के सलेटस्ते वो सारा सेम है दोस्तों और खुषकामी की बात बता दोस्तों जो यह सले यह step by step सारे classes हम financial accounting के देखेंगे दोस्तो principles and practice of management and principles of marketing यह become first sum यनिपी वालों के लिए था जो पूरा सलेपस मैंने पढ़वा दिया है दोस्तो और law and practice of banking become second sum को था यनिपी बैच में become second sum को यह law and practice of banking था और इसका भी मैंने करवा दिया था सारे classes तीनों subject के management के marketing के and banking के तीनों के notes में आपको तीनों के classes आपको playlist scaling में आपको description box में छोड़ दूँगा दोस्तों और financial accounting classes start करेंगे इसलिए चैनल के साथ बने रही है चैनल को subscribe कर लीजेगा दोस् constitution Indian constitution में दोस्तों हमारे इंडिया के constitution के बारे में पढ़ना रहेगा और यह आपको कमपल सरी subject रहेगा दोस्तों यह होगा हमारे seven subjects आपके become first sum के लिए दोस्तों चलिए दोस्तों यहां तक तो हमें यह क्लियर होगा है total हमारे become first sum में seven subjects हैं अब यह कौन सा subject आपको कितने marks की प्लस आपका आटेंडेंस प्लस आपके समिनर्स के उपर यह 20 मास रहेंगे और 80 मास का आपको पेपर रहेगा का एक्साम के लिए 20 प्लस 80 करेंगे तो 100 मास का पेपर रहेगा इसके उपर आपके 10 मास रहेंगे और यह 40 मास का आपको एक्साम में पेपर पुछा जाएगा 10 प्लस 40 करेंगे तो 50 हो जाएगा दोस्तों इन 6 सब्जक के 600 और इंडियन कॉंस्टेशन का 50 याने दोस्तों टोटल आपको बीकॉंफर सम में 650 मास के आपका बीकॉंफर सम रहेगा दोस्तों एक बार जल्दी से स्क्रिंशॉट ले लिए दोस्तों तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो दोस्तों जैसे मैंने कहा था बैंकिंग के मार्केटिंग और मैनेजमेंट के तीनों के ग्लासस मैंने करवा दिये थे जिसके प्लेलिस के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोगा एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक् और अपने सारे फ्रेंट्स के साथ इस वीडियो को शेर कर दीजेगा दोस्तों थैंक यू सो मच